नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस प्रकार का सवाल हल करने वाले हैं। यानी कि पहला सवाल है x प्लस थ्री के होल स्क्वायर, दूसरा सवाल है x माइनस फाइव का होल स्क्वायर। इसी प्रकार से मैंने यहाँ पे चार सवाल लिखा है। इन सवालों को हल कैसे करते हैं चलिए सीखते हैं। दोस्तों इस सवाल में बोलता है कि इन सवालों को सर्वसमिका की सहायता से हल कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे पहला सवाल है x प्लस थ्री का होल स्क्वायर। एक फार्मूला होता है ए ए प्लस बी के होल स्क्वायर का, यानी कि इसी को बोलते हैं सर्वसमिका। फार्मूला होता है A square plus two A B plus B square. इसी प्रकार से दूसरा सर्वसमिका होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसका होता है A square minus two A B plus B square. यानी कि सभी स्थान पे सेम रहते हैं, प्लस वाला में यहाँ पे प्लस होता है और माइनस वाला में यहाँ पे माइनस होता है। इस प्रकार से दो सर्वसमिका होते हैं और इन्हीं दो फार्मूलों से ये चारों सवाल आसानी से हल हो जाएंगे। यानी कि चलिए करते हैं पहला सवाल। यहाँ पे पहला सवाल है x प्लस थ्री के होल स्क्वायर। दोस्तों यहाँ पे करना क्या होता है कि यहाँ पे जो संख्या रहेगा पहले बार इसको मान लेते हैं ए और दूसरे वाले को मान लेते हैं बी। आपको इस प्रकार से लिखना नहीं है, सिर्फ अपने दिमाग में मान लेना है। यानी कि जहाँ पे फार्मूला में ए है वहाँ पे आप लिखेंगे एक्स और जहाँ पे है बी वहाँ पे लिखेंगे तीन। इस प्रकार से, यानी कि यहाँ पे देखिए ए है ना, तो ए का स्थान पे है एक्स, यानी कि ए का मान हो गया एक्स और बी के स्थान पे है तीन, तो बी का मान हो गया तीन। अब दोस्तों आपको पता है कि फार्मूला क्या होता है। फार्मूला होता है A square plus two A B plus B square. यानी कि पहले क्या है, ए स्क्वायर है, ए का मान हो गया एक्स, तो लिखेंगे ए का स्थान पे एक्स, स्क्वायर है तो करेंगे स्क्वायर, इस प्रकार से, प्लस दो अपने स्थान पे गुणा, यानी कि टू ए बी है, इसका मतलब यह है कि ये वाला दोनों गुणा में है, यानी कि दो गुणे ए का मान है एक्स, ए है ना, ए का मान है एक्स गुणा बी का मान है तीन, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ प्लस, ये वाला प्लस, यहाँ पे है बी स्क्वायर, यानी कि बी का मान है तीन, स्क्वायर है तो स्क्वायर करेंगे। इस प्रकार से खोल लेते हैं, यानी कि जब x का स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ x होगा, एक्स स्क्वायर। इस प्रकार से आपको पता होगा कि x के घात में दो है तो इसका मतलब ये होता है कि x गुणे x दो बार लिख सकते हैं और दो बार गुणा करने पर x स्क्वायर होता है। इस प्रकार से मैं यहाँ पे लिख लिया एक्स स्क्वायर। अब दोस्तों करेंगे ये कि तीन दूना छः एक्स, प्लस यहाँ पे है तीन के घाते दो यानी कि थ्री का स्क्वायर। अब दोस्तों मैंने बताया है कि स्क्वायर का मतलब होता है दो बार गुणा, जब तीन गुणा करेगा तीन में दो बार यानी कि तीन गुणे तीन ऐसे करेगा दो बार तो कितना हो जाएगा तीन थ्री का नौ। इस प्रकार से हम लोग का हो गया आंसर। इसी प्रकार से आपको सवाल नंबर दूसरा, तीसरा, चौथा सब कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे क्या है, एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पे ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाला फार्मूला लगेगा। इस प्रकार से आप इस फार्मूले पर हल कर लेंगे दूसरे सवाल को। यहाँ पे देखिए टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है, ये वाला ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फार्मूले पे लगेगा। उम्मीद करता हूँ आप लगा पाएंगे। ये वाला लगेगा माइनस वाले पे, यानी कि ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाले पे इसको आप हल कर लेंगे। दोस्तों कुछ भी नहीं करना है, जिस प्रकार फार्मूला है उसी फार्मूले पर आप आसानी से रखेंगे और गुणा भाग करा के आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इस सवाल को समझ गए हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस सवाल को प्लीज़ लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और bell icon प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो आगे भी मिलती रहे। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।